नमस्केर दोस्तो आप सभी लोगा बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल और मोल आईरवेदा में हम हाजी रहें एक और नई जनकारियों को ले करके दोस्तो आज हम आपको एक ऐसे पेड़ के बारे में बताएंगे जिसका लकड़ी बहुत ही मजबूत होता है और यह पेड़ आपको पूरे भारत वर्ष में मिल जाता है जिहां गुजरात हो राष्थान हो बिहार हो जारखन हो उडिसा हो मुंबई हो कहीं पर भी आपको यह बहुत यह असानी से मिल जाता है जिहां आज हम बात करेंगे सीसम के फायदों के बारे में इसे बहुत से जगों पर सीसो कहा जाता है दोस्तो इसका पत्ता स्वाद में कड़वा होता है कसयला होता है लेकिन इसके पत्तों से जो लसीला पदार्थ निकलता है चिपचीपा होना नपुन सकता एक बीमारी होना या फिर सरीर की जहन को खत्म कर सकते हैं मुत्र विकार बहुत सारे लोगों को समस्या होती है कि बार बार पैसाब लगता है या फिर पैसाब लगता है तो बहुत ही कम-कम मत्रा में होता है तो मुत्र विकार को भी खत्म कर सकते हैं जोड़ पर आपको regular नए नए वीडियो मिलते रहते हैं तो चलिए दोस्तों जानते हैं 20 सिसके फाइदों का बारे में सबसे पहले दोस्तों हम जानते हैं अगर हमारा सरीर जल जाये तो हमें क्या करना चाहिए खाना बनाते वक्त अगर कई हमारा हाथ पेर जल जाए तो सीसम के पत्तों को पीछ कर छापने से अराम मिलता है और जला हुवा अंग पर निसान भी नहीं बनते है इसके बाद दुस्तों मधुमेह मधुमेह से गरसित मरीज को सीसम के आठ से दस पत्तों को दो दाने काली मिर्च के साथ पराता काल सेवन करने से लाव होता है चर्म रोग सीसम का तेल लगाने से दाद, खाज, खुजली में अराम मिलता है आपको यह तेल आपके आस पास किराने का दुकान में बहुत यसानी से मिल जाएगा दोस्तों जोडों का दर्ध हो, घुटनों का दर्ध हो तो सीसम के तेल से मालिस करने से अराम मिलता है इसके बाद है आँखों की लाली मा कभी-कभी हमारे आँख पूरी तरह से लाल हो जाते हैं और बहुत ज़्यादा आसानी और दर्ध होता है तो सीसम के नर्म पत्तों को पीस लें और लुगदी बना लें और उसे रात भर के लिए कपड़े की साहता से आँखों पर पट्टी की तरब बांद लें ध्यान रहे आपको डायरेक्ट आँखों पर नहीं बांदना है इससे आँखों की लाली मा और दर्ध दोनों ही खत्म हो जाते हैं तो दोस्तों यह बहुती बहुती जनकारी थी सीसम के बारे में उमिद करता हूँ आपको यह बहुती पसंद आई होगी तो इस वीडियो को लाइक करें हमरे चैनल को सबस्क्राइब करें हम आपसे जल्दी मिलते हैं किसी और नहीं जनकारी के साथ तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार दोस्तों